तो hello friends, welcome to the gaming news. तो last week से काफ़ी सारी gaming updates आई है, तो video एंड तक ज़रूर देखना ताकि आप पूरी तरह से अपडेटेड रह सके। तो फर्स्ट न्यूज़ आती है लिटिल ऑर्फिस गेम की तरफ से। तो आप अभी आपकी स्क्रीन पर इस गेम का ट्रेलर देख रहे हैं। इस गेम के ग्राफिक्स और विजुअल्स काफ़ी कमाल के लग रहे हैं, आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। ये गेम सिर्फ आईओएस पर अवेलेबल है, जैसे ही एंड्रॉयड के लिए अवेलेबल हो जाएगा मैं आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ आती है अनडाउटेड गेम से। ये एक फर्स्ट पर्सन शूटिंग गेम है, जैसे कि आप आपकी स्क्रीन पर देख ही सकते हो। इस गेम की अभी रिलीज़ डेट सामने नहीं आई है, जैसे ही इसकी रिलीज़ डेट आ जाएगी मैं आपको बता दूंगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ आती है कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल से। तो इसका नया सीज़न रेडियो एक्टिव एजेंट आ चुका है। इसके साथ गेम में काफ़ी नए मोड और कुछ मैप्स आ चुके हैं। साथ ही इसका two versus two version game mode भी आ चुका है। तो नेक्स्ट रॉकेट तो नेक्स्ट न्यूज़ आती है रॉकेट लीग की गेम के रूमर से कि ये गेम मोबाइल पर के लिए अवेलेबल हो सकता है। अब ये कोई ऑफिशियल अपडेट तो नहीं है, पर रूमर आ रहे हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ आती है Star wars squadron गेम से की तरफ से। आ इसका एक गेम प्ले ट्रेलर आ चुका है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये एक फर्स्ट पर्सन शूटर गेम है जो कि देखने में काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। जैसे ये गेम लॉन्च हो जाएगा मैं इसके रेगुलर वीडियोस डालना शुरू कर दूंगा। तो नेक्स्ट न्यूज़ आती है उस गेम की जिस गेम का इंतज़ार मैं काफ़ी टाइम से कर रहा हूँ। जी हाँ, आप सही समझे, मैं बात कर रहा हूँ Cyberpunk 2077 के बारे में। ये गेम फिर एक बार डिले हो चुका है। ये काफ़ी बुरी न्यूज़ है, पर हाँ, अब इसकी रिलीज़ डेट है 19 नवंबर 2020। तो गाइस नेक्स्ट न्यूज़ आती है एपेक्स लेजेंड की तरफ से। ये गेम स्विच पर आने वाला है। तो बात करते हैं कुछ सुपर हीरो गेम की के बारे में। तो न्यूज़ आती है फोर्टनाइट सीज़न थ्री की तरफ से। तो इस सीज़न में हमें एक्वामैन का भी कैरेक्टर देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप आपकी स्क्रीन पर इसका ट्रेलर देख ही सकते हैं। सो, ये थी last week की सारी गेमिंग अपडेट। होपफुली आपको video पसंद आया होगा। So thanks for the watching guys, see you next time.